Mithun राशि वाले दोस्तों, ग्रह गोचर के अनुसार वर्ष का सेकंड लास्ट माह november mahina कुछ खास रहने वाला है। इस माह हो रहे महत्वपूर्ण बदलाव आपके जीवन को भी महत्वपूर्ण बना देंगे। पिछले समय से भाग्यभाव पर शनि का वक्री अवस्था में संचार अष्टम भाव के अशुभ फलों को एक बार फिर से जागृत कर रहा है। अष्टम ढैया समाप्त होने के बावजूद भी फिर से वही दुख, दर्द और दरिद्रता जैसे भाव देखने को मिल रहे हैं। जीवन साथी के स्वास्थ्य पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ रहा है, स्वास्थ्य पर खर्चा करना पड़ रहा है। यह सब शनि की वक्री चाल के कारणवश हो रहा है। november mahina में शनि की चाल में यू टर्न से बहुत बड़ी राहत मिलेगी। इसके अलावा november mahina में सूर्य और शुक्र का राशि परिवर्तन भी है। यह दोनों राशि परिवर्तन भी आपके लिए काफी सकारात्मक रहने वाले हैं। वीडियो में विस्तार से november mahina की बात करेंगे। वीडियो बहुत महत्वपूर्ण रहने वाली है, वीडियो के अंत तक बने रहें। नमस्कार दोस्तों, मैं एस्ट्रोलॉजर राजेश कालिया हार्दिक स्वागत करता हूं आपका अपने YouTube channel Akshitastro Master में। मेरे Mithun राशि वाले दोस्तों, कैसे हो दोस्तों? एक एक करके जीवन के सभी महत्वपूर्ण क्षेत्रों पर चर्चा करेंगे। शुरुआत करते हैं स्वास्थ्य से। november mahina में पूर्ण माह राशि स्वामी बुध छठे भाव पर संचार करेगा। बुध की यह स्थिति रोग प्रतिरोधक क्षमता में कमी कर सकती है, इसलिए खासकर november mahina के शुरुआती दो सप्ताह पेट और पाचन तंत्र का खास ध्यान रखें। रोग प्रतिरोधक क्षमता में कमी पेट और पाचन तंत्र को जल्द प्रभावित कर सकती है, इसलिए बाहर के मिर्च मसाले, तले, वसा और घी युक्त भोजन से जितना हो सके परहेज करें। साफ सफाई और स्वच्छता के प्रति भी जागरूक बने रहें, उसकी अनदेखी ना करें। उधर द्वितीय भाव पर मंगल का नीच राशि पर संचार आपके चेहरे, आंखों और दांतों के संबंध में भी कुछ शुभ नहीं है, उसके प्रति भी सजग बने रहें। बोल वाणी पर भी खास ध्यान दें। बात करें शिक्षा की, तो आपकी राशि के लिए पंचम भाव के स्वामी शुक्र है, इसलिए आप बचपन से ही क्रिएटिव होते हैं। क्रिएटिविटी के क्षेत्र में बहुत अच्छा कार्य करते हैं। सात november तक शुक्र छठे भाव पर संचार करेगा। इस समय शिक्षा के संबंध में यात्रा या कोई खर्चा वगैरह कर सकते हैं। सात november तक शिक्षा के प्रति रुचि और एकाग्रता में भी कुछ कमी देखने को मिल सकती है। सात november को शुक्र राशि परिवर्तन कर सप्तम भाव में प्रवेश कर जाएगा। अब शिक्षा के प्रति रुचि और एकाग्रता में महसूस हो रही कमी दूर हो जाएगी। शिक्षा के क्षेत्र में बहुत अच्छा कार्य करेंगे। कुल मिलाकर सात november के बाद का समय विद्यार्थियों के लिए अधिक अनुकूल रहेगा। बात करें प्रेमियों के प्रेम संबंधों की तो यह माह प्रेमियों के लिए मिला जुला रहेगा। प्यार और तकरार दोनों देखने को मिलेंगे। प्रेमियों को प्रेम संबंधों में मधुरता बनाए रखने के लिए अपने क्रोध, वाणी और व्यवहार पर उचित ध्यान देने की आवश्यकता रहेगी। पूर्ण माह प्रेम प्यार भाव पर मंगल की क्रूर दृष्टि पड़ेगी। इसके अलावा 16 नवंबर तक प्रेम प्यार भाव पर सूर्य भी नीच राशि पर संचार करेगा। दोनों आक्रामक, लड़ाकू, क्रोधी, क्रूर और गर्म ग्रहों का प्रेम प्यार भाव पर संचार प्रेमी जनों में मतभेद जैसी स्थिति पैदा कर सकता है। 7 नवंबर तक अधिक सतर्क रहें। इस समय प्रेमी अपने प्रेमी जन से कम ही मिले तो बेहतर रहेगा। 7 नवंबर को प्रेम प्यार भाव का स्वामी शुक्र छठे भाव से प्रस्थान कर उत्तम स्थिति में आ जाएगा, जो प्रेमियों को राहत प्रदान करेगा। 16 नवंबर को नीच का सूर्य भी प्रेम प्यार भाव को मुक्त कर देगा। कुल मिलाकर जैसे जैसे माह व्यतीत होता जाएगा, प्रेमियों के लिए परिस्थितियां अत्यधिक अनुकूल बनती जाएंगी। एक नजर डालें शादीशुदा दोस्तों के दाम्पत्य जीवन पर तो लंबे समय से दाम्पत्य भाव के स्वामी गुरु का व्यय भाव पर संचार जीवन साथी के माध्यम से खर्चे के योग बना रहा है। कभी जीवन साथी के स्वास्थ्य पर खर्चा करना पड़ रहा है तो कभी अन्य फरमाइश पर। अब नवंबर माह में गुरु वक्री अवस्था में संचार करेगा, जो आय भाव को भी जागृत करेगा। इससे जीवन साथी के माध्यम से आय और लाभ में वृद्धि के भी अवसर पैदा होंगे। कार्य व्यापार में जीवन साथी का सहयोग और मार्गदर्शन लाभप्रद साबित होगा। 7 नवंबर को दंपत्य भाव पर प्रेम प्यार और रोमांस कारक शुक्र का प्रवेश दंपत्य सुखों में वृद्धि करेगा। शुक्र के प्रभाव से पति पत्नी का एक दूसरे के प्रति प्रेम प्यार, आकर्षण और लगाव पहले से अधिक देखने को मिलेगा। कुल मिलाकर नवंबर माह में दंपत्य भाव किसी भी प्रकार के पाप प्रभाव से मुक्त रहेगा। इससे दंपत्य जीवन में सुख, शांति और प्रसन्नता का माहौल बना रहेगा। अब बात करते हैं जीवन के अन्य महत्वपूर्ण क्षेत्रों जैसे भाग्य, धन, संतान सुख, करियर और आर्थिक दृष्टिकोण से नवंबर माह क्या संकेत दे रहा है। शुरुआत करते हैं भाग्य से। आपकी राशि के लिए भाग्य भाव के स्वामी कर्मफलदाता शनि है। शनि आजकल भाग्य भाव पर वक्री अवस्था में संचार कर रहा है। पिछले समय से भाग्य भाव के स्वामी शनि का उल्टा चलना आपके भाग्य को भी आगे नहीं बल्कि पीछे की ओर धकेल रहा है। मेहनत अधिक है लेकिन उसमें भाग्य का सहयोग ना मात्र मिल पा रहा है। पंद्रह नवंबर को शनि की चाल में यू टर्न आपके भाग्य में भी यू टर्न लेकर आएगा। फिर भाग्य आपको पीछे नहीं बल्कि आगे सफलता और उन्नति की ओर ले जाएगा। भाग्य भाव से आगे कर्म और लाभ भाव पड़ता है। फिर शनि आपको आपके कर्मों का पूरा फल लाभ के रूप में प्रदान करने के लिए तैयार हो जाएगा। नवंबर माह में तो अभी शुरुआत है, असली खेला तो आगे चलेगा, जो बहुत बड़ी राहत प्रदान करेगा। कुल मिलाकर पंद्रह नवंबर से भाग्य के सुख एवं सहयोग में महसूस हो रही कमी दूर हो जाएगी। बात करें करियर की तो आपकी राशि के लिए कर्म भाव के स्वामी देवताओं के गुरु बृहस्पति है। पिछले समय से गुरु के सहयोग में भी कमी बनी हुई है, जो करियर में उतार चढ़ाव जैसी स्थिति पैदा कर रही है। अब नवंबर माह में गुरुदेव का वक्री अवस्था में संचार महत्वपूर्ण के साथ साथ लाभप्रद भी बन जाएगा। कर्म भाव के स्वामी गुरुदेव का वक्री अवस्था में संचार व्यय भाव के साथ साथ आय भाव को भी जागृत करेगा। इससे खर्चों में कमी आएगी, आय में वृद्धि होगी। कार्य क्षेत्र में भी आपको अपनी मेहनत और बौद्धिक योग्यता का पूरा फल लाभ के रूप में मिलेगा। पिछले समय से मेहनत अधिक थी, लेकिन लाभ ना मात्र ही मिल पा रहा था। लेकिन अब कम मेहनत में अधिक लाभ देखने को मिल जाए तो कोई बड़ी बात नहीं है। करियर में पेश आ रही परेशानियों से भी राहत मिलती जाएगी। आप किसी भी प्रकार के कार्य, व्यवसाय, व्यापार या नौकरी पेशा से जुड़े हैं, गुरुदेव का वक्री अवस्था में संचार आय और लाभ की स्थिति को मजबूती प्रदान करेगा। लेकिन पूर्ण माह मंगल का वाणी भाव और अपनी नीच राशि पर संचार आपकी वाणी को प्रभावित करेगा। वाणी में पहले से अधिक कठोरता और क्रूरता का भाव देखने को मिल सकता है। इसलिए वाणी का सोच विचार कर प्रयोग करें। वाणी का दुरुपयोग रंग में भंग डाल सकता है। इस माह सबसे पहले शुक्र का राशि परिवर्तन है। सात नवंबर तक शुक्र छठे भाव पर संचार करेगा। संतान भाव पर नीच के सूर्य का संचार तो संतान भाव के स्वामी शुक्र का छठे भाव बाधक स्थान पर संचार संतान के संबंध में शुभ नहीं है। संतान के साथ संबंधों में स्नेह और मधुरता में कोई कमी ना करे, तालमेल बनाए रखें। संतान से संबंधित कोई महत्वपूर्ण कार्य करने जा रहे हैं तो करने के लिए 16 नवंबर के बाद का समय अधिक बेहतर रहेगा। जैसे जैसे माह व्यतीत होता जाएगा, संतान के संबंध में भी परिस्थितियां अनुकूल बनती जाएंगी। सात नवंबर को शुक्र राशि परिवर्तन कर सप्तम भाव में प्रवेश कर जाएगा। अब संतान क्षेत्र के साथ साथ निवेश कार्य से जुड़े दोस्तों को भी शुक्र के राशि परिवर्तन का लाभ मिलेगा।
सरकार या सरकारी टेंडर से जुड़ा कोई कार्य करने जा रहे हैं तो 16 नवंबर तक उस कार्य को ठंडे बस्ते में ही रहने दें, क्योंकि 16 नवंबर तक पंचम भाव पर सूर्य का नीच राशि पर संचार सूर्य के सहयोग में कमी कर रहा है। सूर्य के सहयोग में कमी सरकारी कार्यों और मान सम्मान में कमी का कारण बन सकती है। 16 नवंबर को सूर्य राशि परिवर्तन कर छठे भाव में प्रवेश कर जाएगा। इस भाव पर सूर्यदेव के बेहतरीन परिणाम देखने को मिलते हैं। ऊपर से सूर्य का गुरुदेव के साथ दृष्टि संबंध सोने पर सुहागे जैसा कार्य करेगा। सरकार, राज्य, उच्च पदवी, मान सम्मान, पिता और आरोग्य कारक सूर्य का शुभ गोचर शारीरिक आरोग्यता प्रदान करेगा। रोग प्रतिरोधक क्षमता विकसित होगी, इससे शरीर भी निरोग रहेगा। सरकारी कार्यों में सफलता मिलेगी, मान सम्मान और प्रतिष्ठा बढ़ेगी। अधिकार पसंद सूर्य की प्रसन्नता समाज में आपके प्रभाव और अधिकार क्षेत्र का विस्तार कर सकती है। किसी भी प्रकार के सरकारी या गैर सरकारी ऋण की आवश्यकता तो 16 नवंबर के बाद प्रयास करने से सरलता से उपलब्ध हो सकता है। अब सूर्य और बुध का छठे भाव पर युति योग बुध आदित्य राज योग का निर्माण करेगा। इससे राशि स्वामी बुध को भी बल मिलेगा। सूर्य के प्रताप से शत्रुओं पर आपका नियंत्रण बना रहेगा। प्रतियोगी परीक्षाओं में सम्मिलित होने वाले विद्यार्थियों या स्पोर्ट्स क्षेत्र से जुड़े विद्यार्थियों को भी सूर्य और बुध की इस स्थिति का विशेष रूप से लाभ मिलेगा। अपने प्रतिद्वंदी को सरलता से पराजित करेंगे। 15 नवंबर को शनि की चाल में यू टर्न भी आपके जीवन में यू टर्न का काम करेगा। कुल मिलाकर ग्रह गोचर के अनुसार नवंबर माह के अंतिम दो सप्ताह अधिक सकारात्मक रहेंगे। महत्वपूर्ण ग्रह गोचरीय स्थिति के साथ आप वर्ष के अंतिम माह दिसंबर माह में प्रवेश करेंगे। आगे की चर्चा हम दिसंबर माह के राशिफल में करेंगे। जाते जाते लाइक, शेयर, कमेंट्स और सब्सक्राइब करना ना भूलें।